आज के वीडियो में एक नहीं, दो नहीं, तीन आपको ऐसे trick बताऊंगा जिसकी मदद से आप हेडशॉट और one tap मार सकते हैं। अगर आपका एक trick काम नहीं करता, दूसरा नहीं करता, लेकिन तीसरा जरूर trick काम करेगा। तीनों में से आपका एक trick काम करेगा, ये मेरी गारंटी है। और इन trick में से शायद आप कोई trick जानते भी होंगे, शायद पहला जानते होंगे या तीसरा जानते होंगे, लेकिन तीनों trick आप नहीं जानते होंगे, ये मेरी गारंटी है। अगर आप तीनों trick सीख गए, एक काम नहीं किया, दो काम नहीं किया, तो इनमें से कोई trick काम करेगा। तो अब वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कर लीजिए, और वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक भी जल्दी से कर दीजिए। तो ज़्यादा आपका समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको कंफर्म कर लेना है कि आपका सेंसिटिविटी और फायर बटन का साइज़ कितना है। सेंसिटिविटी आपका 100% होना चाहिए। आपने बहुत सारे वीडियो में देखे होंगे कि सेंसिटिविटी कभी कम किया जाता है, कभी ज़्यादा किया जाता है, कम किया जाता है, और आप कंफ्यूज हो जाते हैं और बार-बार अपना सेंसिटिविटी कम ज़्यादा करते रहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आपको बार-बार सेंसिटिविटी कम ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक ही बार कर देते हैं और आपका गेम प्ले अच्छा चल रहा है, अच्छा सेंसिटिविटी है, तब आपको दोबारा चेंज करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आपको सेंसिटिविटी 100% कर लेना है। अगर आप 100% करते हैं और गेम प्ले करते हैं और आपका गेम प्ले अच्छा है, सेंसिटिविटी अच्छा है, तब दोस्तों आप 100 पे हमेशा खेला करिए, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा 100 पर खेलता हूँ, मेरी सेंसिटिविटी 100 रहती है। ओके, अब बात करते हैं फायर बटन साइज की। तो फायर बटन के साइज में बहुत सारे कंफ्यूजन है, कभी कहते हैं 50 कर लीजिए, 60 कर लीजिए, 70 कर लीजिए, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। तो आपको यहाँ पर ना ज़्यादा करना है ना कम करना है, आपको 50 और 55 के बीच में रहने देना है। और ये फायर बटन सबसे बेस्ट है। सभी जितने प्रो बंदे हैं लगभग 50 से 55 के बीच में अपना फायर बटन का साइज रखते हैं, क्योंकि आपका जो फायर बटन है ज़्यादा छोटा भी नहीं रहता है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं रहता है, तब दोस्तों आपका ज़्यादा चांस हो जाते हैं हेयर शॉट लगने में। ओके, पहले टिप्स को बढ़ते हैं जिसका नाम है वाइट एम। अब यहाँ पर देख सकते हैं ट्रेनिंग ग्राउंड में आ गए हैं। अब मुझे क्या करना है, अपना वाइट एम करना है। तो वाइट एम आप जस्ट इसके पैर के पास नीचे कर सकते हैं और ऊपर के साइड आप ड्रैग करेंगे तो देख सकते हैं हेड लग गया है। तो इसे कहते हैं वाइट एम में आपको हेड मारना है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ हैंड कैम के साथ। देख सकते हैं हमारा एम वाइट है। अब मुझे ऊपर एक साइड ड्रैग करना, तो देख सकते हैं ये हेड लग गया। अब सेकंड trick की ओर बढ़ते हैं, इसका नाम है upper head red aim trick. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपर हेड करना है और आपका एम रेड होना चाहिए। तो देख सकते हैं हमारा एम रेड है। अब मुझे नीचे से ऊपर की तरफ ड्रैग करना है।
तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं नीचे से ऊपर की तरफ ले जा रहा हूँ और हमारा हेड लग रहा है। तो इसी तरह दोस्तों आप भी अपना हेड लगा सकते हैं। और जो नेक्स्ट trick है ये बहुत ज़्यादा यूजफुल trick है, इसको आपको 100% सीखना चाहिए अगर आप हेड शॉट मारना चाहते हैं। इसका नाम है रोटेशन ड्रैग, जो कि रा स्टार ज़्यादा यूज करता है। तो आपको सिंपल क्या करना है, आपको क्लोजअप में जाना है और यहाँ पर देख सकते हैं मुझे अपने एम को वाइट रखना है। आप रेड एम रख के रोटेशन ड्रैग बिल्कुल भी नहीं मार सकते हैं। अब रोटेशन ड्रैग क्या होता है, अपने फायर बटन को नीचे की साइड ले जाके रोटेट करके ऊपर की साइड ड्रैग करना पड़ता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारा एम वाइट है। अब मुझे नीचे के ऊपर के साइड ड्रैग किए और देख सकते हैं मेरा बहुत ही परफेक्ट हेड लगा। तो यहाँ पर मेरा हर बार हेड लग रहा है जितनी बार मैं रोटेशन ड्रैग कर रहा हूँ, और बहुत ही बढ़िया परफेक्ट हेड लग रहा है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको अपने हैंड कैम के साथ दिखाता हूं ताकि आप अच्छे से समझ सके। और हैंड कैम में मेरा एम वाइट है, उसके बाद मैं फायर बटन को रोटेट करके ऊपर की साइड करूंगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरा हेड लगा है बहुत ही परफेक्ट। और जब मैं आपको हैंड कैम के साथ सिखाता हूँ तो बहुत ही अच्छे से आप सीख भी लेते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह मेरा हेड लग रहा है, इसी तरह आपका भी हेड लगेगा। एम वाइट रखना है, नीचे के ऊपर के साइड ड्रैग करना है। तो देख सकते हैं बहुत ही क्लोजअप में हेड लग गया। अब आप तीनों trick को यूज करिएगा, ट्रेनिंग ग्राउंड में जाके प्रैक्टिस करिए। बस दोस्तों वीडियो में इतने। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन में क्लिक कर दीजिए। तो मिलते हैं फिर से ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।